हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में regional rural bank की स्टैब्लिशमेंट को, उसके Features, फंक्शन और क्या-क्या Issues है RRB से रिलेटेड उनको डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, regional rural bank मतलब एक ऐसी बैंक जो बेसिकली बैंकिंग फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करेगी रूरल रीजन को, राइट। तो ये बैंक क्रिएट की गई थी सर्व करने के लिए रूरल एरियाज़ को, उनको सारी banking facilities, financial services provide करने के लिए कि रूरल एरियाज़ के जो लोग हैं वो भी बैंकिंग हैबिट्स से कनेक्ट हो सके। तो जो ये सोच थी कि RRB स्टैब्लिश करनी चाहिए रूरल एरियाज़ में भी, तो मतलब रूरल एरियाज़ में बैंकिंग फैसिलिटी लाने के लिए, तो वो नरसिम्हम कमेटी के थ्रू इसको कॉन्सेप्टलाइज किया गया था। और ये टाइम तो पीरियड था 1975 का। तो बेसिकली RRB को नरसिम्हम कमेटी ने कॉन्सेप्चुलाइज किया, क्रिएट किया 1975 में, और ये जो स्टैब्लिश हुई वो ऑर्डिनेंस के थ्रू स्टैब्लिश हुई 26 सितंबर 1975 को। ऑर्डिनेंस के थ्रू स्टैब्लिश हुई मतलब डायरेक्टली प्रेसिडेंट से साइन करा के इसका ऑर्डिनेंस पास किया गया और इसको स्टैब्लिशमेंट कर दिया गया। लेटर ऑन क्या हुआ कि ये जो ऑर्डिनेंस है वो एक्ट में कन्वर्ट हुआ और regional rural bank act 1976 frame हुआ। सो RRB एक ऑर्डिनेंस के थ्रू स्टैब्लिश्ड बैंक थी जो बाद में RRB एक्ट के थ्रू स्टैब्लिश हुई है, मतलब RRB एक्ट बाद में फ्रेम हुआ है। तो ये जो RRB है regional rural bank, वो आइडेंटिफाइड होती है as a scheduled commercial bank RBI act 1934 के अकॉर्डिंग, राइट। द RBI act 1934 में शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स जिस तरह से डिफाइंड है उसी तरह से RRB को फ्रेम मिला हुआ, रिकॉग्निशन मिली हुई है। और RRB पूरी तरीके से ऑथराइज्ड है वो सारे बिजनेस को करने के लिए जिन्हें हम बैंकिंग बिजनेस कहते हैं। अब ये बैंकिंग बिजनेस का मतलब यहाँ पे बताया गया कि बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 में हम बैंकिंग बिजनेस जिसे कहते हैं, मतलब वहाँ पे जो बैंकिंग की डेफिनेशन दी गई है उन सारे वर्क को करने के लिए RRB ऑथराइज होती है। सो बेसिकली RRB क्या होगा, एक ऐसे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो बेसिकली रूरल सेक्टर्स को, उन एग्रीकल्चरल सेक्टर्स को क्रेडिट प्रोवाइड करेगी, मतलब एडिक्वेट फंड प्रोवाइड करेगी जिससे उनकी डेवलपमेंट हो। तो देखिए, अर्बन एरियाज़ में बैंक स्टैब्लिश हो रही थी, वर्क चल रहा था, लेकिन जो हमारा मोस्ट ऑफ द सेक्शन है सोसाइटी का, वो हमारा जो एरिया जाता है वो रूरल एरियाज़ को जाता है। तो वहाँ पे भी बैंकिंग हैबिट्स डेवलप हों और रूरल एरियाज़ को लोकल वाली फीलिंग आए ना, तो लोकल फीलिंग के साथ उनको बैंकिंग हैबिट्स मिले। इसी के रिगार्डिंग नरसिम्हम कमेटी ने ही RRB को डिसाइड किया था कि इस तरह से हम बैंक सेटअप कर सकते हैं जो उन्हें लगे कि उन्हीं के अकॉर्डिंग बैंक है। तो वहाँ पे मेन फोकस सिर्फ रूरल एरियाज़ और एग्रीकल्चरल सेक्टर्स को किया गया कि उनको फंडिंग मिले, उन वो बैंक से कनेक्ट हो सके, वो सेविंग्स अपनी बैंक को प्रोवाइड कर सके। तो वहाँ पे चीज़ों को करने के लिए RRB की स्टैब्लिशमेंट करी गई।
अब रीजनल रूरल बैंक को बनाने का सोचा गया, स्टैब्लिश करी गई, पर जब हम बात इसके ओनरशिप की करते हैं कि RRB जो स्टैब्लिश की जा रही है लोकल को प्रमोट करने के लिए, लोकल की फीलिंग दे के रूरल को उसके हिसाब से स्टैब्लिश की जा रही है, तो उसकी स्टैब्लिशमेंट में ओनरशिप का क्या स्ट्रक्चर रहा है। तो उसमें बोला गया कि जो RRBs स्टैब्लिश होंगी उसमें स्टेट गवर्नमेंट, स्पॉन्सर्ड बैंक और सेंट्रल बैंक तीनों की हिस्सेदारी रहेगी। मतलब जो शेयर होल्डिंग हम कहते हैं, जो कैपिटल बेस में शेयर होल्डिंग होंगी वो इन तीनों की होगी, मतलब तीनों की हिस्सेदारी होगी, तीनों की ओनरशिप होगी। अब स्टेक सबका अलग अलग होगा। तो सेंट्रल बैंक जो होगी वो फिफ्टी परसेंट स्टेक होल्ड करेगी, वहीं पे स्पॉन्सर्ड बैंक जो होगी वो थर्टी फाइव परसेंट का स्टेक होल्ड करेगी और स्टेट गवर्नमेंट जो होगी वो फिफ्टीन परसेंट का स्टेक होल्ड करेगी। मतलब ये इन तीनों का रेशियो फिक्स किया गया रिगार्डिंग कैपिटल स्ट्रक्चरिंग। तो इसी के बेसिस पे इनकी होल्डिंग होगी और इसी बेसिस पे इनकी ओनरशिप होगी। तो देखा जाए तो RRB को गवर्नमेंट के थ्रू ज़्यादा ऑथराइज़ किया गया, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो स्टेक था वो किसका था, सेंट्रल गवर्नमेंट का था। तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू ऑथराइज हो जाती है और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इसको पूरी तरीके से रेगुलेट करती है। लेकिन ओनरशिप में यहाँ पे ये तो है कि इसकी वर्किंग में इनका सेंट्रल बैंक का स्टेक ज़्यादा होने की वजह से जो अपॉइंटमेंट वगैरह होती है चेयरमैन की, डायरेक्टर की, वो सारे लोग जो नॉमिनेट होते हैं वो सेंट्रल बैंक के थ्रू नॉमिनेट होते हैं, क्योंकि इनकी शेयर होल्डिंग्स ज़्यादा होती है, राइट। तो ये चीज़ हम ध्यान रखेंगे। लेकिन जो अमेंडमेंट हुआ RRB बिल में 2014 के टाइम पीरियड पे, वहाँ पे ये बोला गया कि RRB दूसरे सोर्स से भी कैपिटल को रेज कर सकती है। मतलब ये जो सेंट्रल बैंक, स्टेट गवर्नमेंट और ओ, आपकी स्पॉन्सर्ड बैंक, इन तीनों के थ्रू जो इनकी कैपिटल तैयार होती, तो इसके अलावा भी अलग सोर्सेज से भी अपने फंड को रेज कर सकती, कैपिटल रेज कर सकती है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना होगा, जो कंबाइंड शेयर होल्डिंग होनी चाहिए सेंट्रल की, तो सेंट्रल गवर्नमेंट की और स्पॉन्सर्ड बैंक की, इन दोनों की कंबाइंड शेयर होल्डिंग 51% से कम की नहीं होनी चाहिए। मतलब सेंट्रल बैंक जो फंड दे रहा हो और स्पॉन्सर्ड बैंक जो फंड दे रहा हो, दोनों को मिला लीजिए तो वो 51% से कम का नहीं होना चाहिए। जैसे जो इनका रेशियो नॉर्मल डिसाइड किया गया तो 50 प्लस 35 कर दिया, मतलब 85% की जो होल्डिंग थी वो सेंट्रल और स्पॉन्सर्ड बैंक की थी। लेकिन जो अमेंडमेंट बिल आया उसमें ये कहा गया कि वो और सोर्सेज से ले सकते हैं, लेकिन बस शेयर होल्डिंग का ध्यान रखें कि 51% से कम की इनकी ना हो। और जो स्टेट का स्टेक है, तो स्टेट गवर्नमेंट का जो उसमें स्टेक रहता है, उन ओनरशिप रहती है, तो अगर वो 15% मतलब 15% का डिसाइडेड है, अगर वो 15% से कम होती है तो वो कम करने से पहले उनको सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ डिस्कस करना होगा, उनसे कंसल्ट करना होगा, एंड then ही वो चीज़ें हो पाएंगी जैसा भी वहाँ डिसाइड हो। तो जितनी भी RRB होगी, जैसे यहाँ पे बोला गया ना कि स्पॉन्सर्ड बैंक, तो स्पॉन्सर्ड बैंक का मतलब समझिएगा कि बोला गया कि जितनी भी रीजनल रूरल बैंक होंगी ना, उनको कमर्शियल बैंक स्पॉन्सर करेंगी, है ना। अब देखिए कमर्शियल बैंक स्पॉन्सर करेंगी, इसका मतलब समझिएगा, आप जैसे कोई फंक्शन करते हैं, एक नॉर्मल चीज़ करते हैं, तो आप कहते हैं ना कि स्पॉन्सर्ड है, या कोई वीडियो होता है तो कहते हैं स्पॉन्सर्ड वीडियो। इसका मतलब क्या होता है कि उस पर्टिकुलर चीज़ को करने के लिए जो खर्चा लगा है, जो पैसे हैं, वो कौन दे रहा है, वो पर्टिकुलर जिसको आप स्पॉन-, जो स्पॉन्सर, जिसने स्पॉन्सर किया है, तो हर चीज़ उन्हीं के थ्रू होगी, जो स्पॉन्सर्ड होंगे उनके थ्रू होगी, क्योंकि उनसे पैसा आया रहता है।
तो regional rural bank के केस में ये बोला गया कि देखिए कमर्शियल बैंक्स जो थी, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स जो थी, वो पूरी तरीके से अर्बन एरिया में सक्सेस पा रही थी, मतलब वो डेवलप हो रही थी। अब RRB को सेटअप करना था तो scheduled commercial bank established banks होती, स्टैब्लिश्ड बैंक रहती थी, उनको पूरी नॉलेज और एक्सपीरियंस रहता था। तो हर शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक को बोला गया कि आप जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज या रीजनल वाइज जो RRB ये सेटअप हो रही है उसको संभालिए। मतलब हर एक शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक के लिए एक RRB दे दी गई कि आप इसको मैनेज करिए, आप इसको संभालिए। तो वो उनकी स्पॉन्सर्ड बैंक हो गई क्योंकि वो उनको स्पॉन्सर करेगी, ठीक है। तो हर RRB का एक शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक होगा जो उसको स्पॉन्सर्ड करेगा, मतलब हर चीज़ उसकी देख रेख, क्या चीज़ करनी है, कैसे ट्रेन करना है एम्प्लॉयज़ को, कोई कंसल्टेंसी चाहिए, RRB की सेविंग्स को शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स अपने पास रख के उनको इंटरेस्ट भी प्रोवाइड कर सकते हैं, और RRB को फंडिंग की नीड हुई, नीड हुई तो वो शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक से भी इंटरेस्ट ले, मतलब लोन ले सकती हैं। सो बेसिकली देखा जाए तो एक तरीके से पेरेंटिंग हो गई इनकी, जो कमर्शियल बैंक हो वो बिल्कुल पेरेंट की तरह RRB को वर्क कर रहे थे, तो इसीलिए इनको बोलते हैं स्पॉन्सर्ड बैंक, है ना। RRB के स्पॉन्सर्ड बैंक होती है किसके थ्रू, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक के थ्रू। और ये ज़रूरत भी थी क्योंकि इसके थ्रू वो क्या कर सकती थी, ज़्यादा कंसल्टेंसी ट्रेनिंग प्रोग्राम एम्प्लॉयज़ के लिए देती, फंड की ज़रूरत होती तो वो प्रोवाइड करती RRB को, मतलब प्रॉपर RRB को सेटअप करने में हेल्प करने वाली थी। यहाँ एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, जब पहले जब RRB का जो एक्ट फ्रेम हुआ था उस एक्ट के अकॉर्डिंग ये बातें थी कि जो ये शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक इनको स्पॉन्सर कर रही है ना, वो पाँच साल तक करेंगी, है ना, पाँच साल तक पूरी असिस्टेंस इनकी रहेगी। लेकिन जो अमेंडमेंट हुआ उस अमेंडमेंट में ये कह दिया गया कि ये जो इनिशियल फाइव इयर्स जो लिमिट कर दिए गए थे कि पाँच साल तक ही करेंगी, वो मतलब वो लिमिट हटा दी गई है। मतलब बेसिक फाइव इयर्स जो आप करना है करिए, उसके बाद भी इनको आप असिस्टेंस दे सकती हैं, मतलब स्पॉन्सर्ड बैंक RRB बैंक को उसके बाद भी हेल्प करती रहेगी। तो स्पॉन्सर्ड बैंक काफ़ी ज़्यादा रोल प्ले करती हैं regional rural bank के केस में। अब हम बात करते हैं किसकी, RRB के फीचर्स की। तो देखिए RRB का पहला फीचर्स का जो कैरेक्टरिस्टिक्स है कि हम regional rural bank कौन होती हैं, तो पहली चीज़ तो ये एक शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स होती है, जो इसको आरबीआई एक्ट में जो इसको रिकॉग्निशन मिली, जो एग्जिस्टेंस मिली, वो किस चीज़ की मिली है, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक की है। ऐसा नहीं कि ये प्राइवेट बैंक है या इस तरह से कोई और अनशेड्यूल्ड बैंक है, नॉन शेड्यूल्ड बैंक है, मीन्स ऐसा कुछ भी नहीं। इसकी एग्जिस्टेंस कैसी है, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक की इसकी एग्जिस्टेंस है आरबीआई एक्ट के हिसाब से। दूसरी चीज़ है कि RRB जो होती है वो दो इंस्टीट्यूशंस के कंट्रोल में होती है। एक तरफ तो आरबीआई के सारे रूल्स एंड रेगुलेशन होता है, दूसरी नाबार्ड की, क्योंकि regional rural bank का जो स्टैब्लिशमेंट हुआ था वो रूरल एरियाज़ को डेवलप करने के लिए हुआ था और एग्रीकल्चर सेक्टर को, क्योंकि हमारा जो रूरल एरियाज था वो बेसिकली एग्रीकल्चर सेक्टर को बिलोंग करता था। तो हम अगर रूरल को डेवलप करें इसका मतलब हमें एग्रीकल्चर सेक्टर्स को प्रमोट करना होगा, इसीलिए दोनों, ये जो नाबार्ड और आरबीआई दोनों के सुपरविजन में वर्क करती थी।
वहीं RRB की जो एक कैरेक्टरिस्टिक्स ये है कि अगर इसको इनकम टैक्स एक्ट के अकॉर्डिंग देखा जाए तो इनको जो रिकॉग्निशन मिली है वो कोऑपरेटिव सोसाइटी की रिकॉग्निशन मिली हुई है। मतलब ये कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को जो नॉर्म्स हैं या जिस हिसाब से उनकी टैक्सिंग होती है वो चीज़ें एप्लीकेबल होंगी RRB पे according to income tax act. मतलब वो बैंक की, वो कोई लिमिटेड कंपनी की तरह वो चीज़ें नहीं होंगी, बल्कि वो कोऑपरेटिव सोसाइटी की तरह ट्रीट की जाएंगी इनकम टैक्स एक्ट के अकॉर्डिंग, राइट। अब RRB का एक और जो फीचर वो है कि RRB के जो ऑपरेशंस है, मतलब इनकी जो वर्किंग है ना वो रेस्ट्रिक्टेड रहेगी, मतलब स्पेसिफिक रीजन रहेगी जो एक दो डिस्ट्रिक्ट, मतलब दो चार डिस्ट्रिक्ट्स को कवर करेगी किसी स्टेट का। तो मतलब इनका जो एरिया ऑफ वर्क है ना, ऑपरेशन जो रहेगा वो स्पेसिफिक रहेगा, वो रिस्ट्रिक्टेड रहेगा। इसके अलावा जो regional rural bank होंगी वो जो लोन्स पे जो लोन प्रोवाइड करेंगी रूरल सेक्टर्स में, तो उस लोन पे जो इंटरेस्ट रेट है, मतलब लेंडिंग रेट, मतलब जिस जो लोन प्रोवाइड करेंगे लोन पे जो इंटरेस्ट रेट ले रही होंगी वो कभी भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ पर्टिकुलर स्टेट के कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ से ज़्यादा इंटरेस्ट रेट नहीं होना चाहिए। मतलब जिस रेट पे वो लोन प्रोवाइड कर रही हैं वो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के रेट से ज़्यादा कभी नहीं हो सकता है। ये चीज़ इनका इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखना, इनकी फीचर्स में आ जाता है ये। इसके अलावा RRBs ऐसी होती हैं जिनको स्पॉन्सर्स बैंक्स आरबीआई के थ्रू बहुत सारे कंसेशन और सब्सिडीज़ प्रोवाइड की जाती हैं, राइट। अब हम बात करते हैं regional rural bank के Functions की, राइट। तो आ, इनके जो Functions होते हैं तो देखिए बे-, जो बेसिक कुछ इंपॉर्टेंट Functions जो इनके समराइज़ किए गए हैं वो ये हैं। नाम से जितनी बातें समझ में आती है भाई, रूरल एरियाज़ के लिए की गई तो पूरा काम ये रूरल एरियाज़ पे करेंगी, रूरल एरियाज़ को ही लोन प्रोवाइड करेंगी, रूरल एरियाज़ में ही उनकी सेविंग्स को मोबिलाइज करेंगी, सब कुछ काम रूरल एरियाज़ के लिए ही किया जाएगा। सो बेसिकली ये क्या करती हैं, शॉर्ट टर्म और मीडियम टर्म लोन जो है रूरल एरियाज़ में प्रोवाइड करती हैं। जितने भी वीकर सेक्शन है, मतलब रूरल पॉपुलेशन है आपकी, उन सबको ये short term and medium term loan provide करती हैं। लाइक जैसे अगर हम बात करें कि किस तरह का लोन देती हैं तो एग्रीकल्चरल, एग्रीकल्चरल सेक्टर्स के फार्मर्स को लोन प्रोवाइड करना, लेबर्स को लोन देना जिससे कि उनकी फार्मिंग एक्टिविटी सपोर्ट की जा सके, लैंड को एक्वायर करने के लिए, सीड्स के लिए, फर्टिलाइज़र्स के लिए, इन सब के लिए लोन देती हैं। साथ ही में कुछ और अगर आप वर्क करना चाह रहे हैं, मतलब ये जो रूरल सेक्टर्स के पीपल हैं उन, वो कुछ और वर्क करना चाहते हैं तो उसके रिगार्डिंग भी ये उनको प्रॉपर लोन प्रोवाइड करती हैं। इसके अलावा providing financial assistance to rural artisans, MSMEs and agriculture farmers. तो देखिए ये जो फाइनेंशियल असिस्टेंस मतलब पैसे से सहायता करती है, मतलब ऑब्वियस सी बात है आपको जो लोन लेना होगा आपको ईजिली मिल जाएगा। तो किस चीज़ के लिए बेसिकली जो रूरल आर्टिजन्स है, मतलब जो रूरल एरियाज़ में जो स्किल है, जो क्राफ्ट वर्क है उनका, जो शिल्पकारी जैसे आर्टिजन्स मतलब उनके स्किल से रिलेटेड वर्क उनका, तो जितने भी skill related work rural areas में हो रहे होते हैं उन सबको सपोर्ट करने के लिए ये फंडिंग प्रोवाइड करती हैं। एग्रीकल्चरल फार्मर्स अगर कुछ नया कर कर रहे हैं, इनोवेटिव कर रहे हैं या कुछ स्किल्स रिलेटेड उसमें कुछ नया ढूंढ रहे हैं या जो भी फार्मिंग का नॉर्मल वर्क भी कर रहे हैं, तो उनको भी ये क्या करती हैं, फंडिंग प्रोवाइड करती है, फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करती है, टाइम टू टाइम उनको हेल्प करती रहती हैं। मोबिलाइज रीजनल फाइनेंशियल रिसोर्सेज, तो जो भी रूरल सेक्टर्स के पब्लिक है ना, रूरल सेक्टर में रहने वाले जो लोग हैं, उनकी जो सेविंग्स है उनको बैंक तक लेके आती हैं। मतलब RRBs एक तरीके से door step banking services provide करती हैं, घर घर जाके बैंक का अकाउंट ओपन करवाना, उनको बैंक में पैसे डिपॉजिट करने के तरीके समझाना, उनको ले आना या उनको विड्रॉ करने के लिए पहुंचना, मतलब वो घर घर जाके बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं, जिससे कि जो उनकी सेविंग्स है वो बैंक तक पहुँच सके। क्योंकि हमें पता है कि क्रेडिट क्रिएशन का काम कमर्शियल बैंक्स के होते हैं। जब सेविंग्स आती है, प्राइमरी डिपॉजिट, जब सेविंग्स आती है तो उसी से फिर वो लोन क्रिएट करते हैं, डेरिवेटिव डिपॉजिट क्रिएट करते हैं, सेकेंडरी डिपॉजिट्स क्रिएट करते हैं, मतलब उसी से लोन क्रिएट करते हैं। तो पहले तो RRB को अगर बिजनेस बढ़ाना है तो सिर्फ कैपिटल से तो काम होगा नहीं, उनको फंडिंग और चाहिए होगी। तो उसके लिए ज़रूरी था कि जो रूरल सेक्टर्स के लोग हैं उनके फंडिंग, उनकी सेविंग्स को चैनलाइज किया जाए, उनकी सेविंग्स को किसी तरीके से बैंक्स तक पहुंचाया जाए। तो उनके अंदर बैंकिंग हैबिट्स डेवलप करने की भी पूरी तैयारी जो है RRB करती है। उसके लिए बहुत सारे प्रोग्राम्स और बहुत सारी चीज़ें करती रहती है। इसके अलावा एग्जीक्यूट गवर्नमेंट प्रोग्राम, जितने भी गवर्नमेंट स्कीम्स, गवर्नमेंट के प्रोग्राम्स आते हैं उन सबको प्रॉपरली एग्जीक्यूट कराती भी, कराने का भी वर्क जो है RRB का होता है। जैसे आईआरडीपी थी, इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम है, या twenty point of economic programme है, तो या फिर नाबार्ड की तो नाबार्ड की सब जो स्कीमें हैं, मतलब जितने भी गवर्नमेंट के इनिशिएटिव हो या नाबार्ड के इनिशिएटिव्स हो, जो भी स्कीमें लगाई जा रही हैं, मनरेगा वगैरह जो भी स्कीम लाई जाती है किसके लिए, रूरल एरियाज़ के लिए, उसको प्रॉपरली एग्जीक्यूट कराने का काम किसका होता है, RRBs का होता है। मतलब आईआरडीपी भी जो क्या था वो बहुत टाइम पहले ही डेवलप किया गया, इनिशिएटिव लिया गया स्कीम है वो गवर्नमेंट के थ्रू, और बेसिकली वहाँ पे जो रूरल एरियाज़ के लोग हैं उनको एम्प्लॉयमेंट देने का काम था, मतलब एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जनरेट करने के लिए प्रोग्राम किया गया था। तो ये जो इस तरह की जितनी भी स्कीम्स है, जो भी गवर्नमेंट इनिशिएटिव या स्कीम्स लेती है, उसको एग्जीक्यूट कराने का काम RRB को होता है। Reduce cost of credit to rural areas, जो रूरल एरियाज़ में लोन दिया जाता है ना, वो जो लोन है वो कम रेट पे दिया जाता है, मतलब cost of credit, reduce cost of credit, credit हो गया मतलब लोन, और कॉस्ट मतलब उस लोन का इंटरेस्ट, तो ये जो इंटरेस्ट रेट होता है वो कम होता है कंपैरिजन टू अर्बन एरियाज़। तो RRB लोअर रेट पे रूरल एरियाज़ को इंटरेस्ट रेट देती है। इसके अलावा भी बहुत सारी फैसिलिटीज़ जो है लोन से रिलेटेड उनको प्रोवाइड की जाती है, like margin money, margin money बहुत कम रखी जाती है, है ना, समटाइम हंड्रेड परसेंट, फिफ्टी परसेंट इस हिसाब से देख के रखी जाती है। जो इतने सर्टिफिकेट्स हैं उन पे प्रॉपर उनको दे दिया जाता है कि फंडिंग। कई पहले तो यहाँ तक ही था कि आपको कोई भी इनकम पर इनकम्ब्रेंस सर्टिफिकेट्स, मतलब कुछ भी सिक्योरिटी सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है, उसके अलावा भी आपको लोन मिल जाएगा। बाद में जो आपके चीज़ें चेंज हुई, जो बिल अमेंडमेंट आया उसमें ये कहा गया कि भाई ठीक है, सीलिंग लिमिट्स आपकी बढ़ा दी जाएगी, आपको मार्जिन आपका कम लिया जाएगा। इस तरह से बहुत सारे तरीके लिए गए जिससे इनको प्रॉपर लोन, अ, मिल सके। To bring in social equity, equity by providing financial services to every stratum of the society. तो, अ, RRB का जो मेन काम था कि अर्बन एरिया जो डेवलप हो रही है, हो रही है, रूरल एरियाज़ को भी उस लेवल तक लेके जाना। तो, अ, सारे सेक्शन ऑफ सोसाइटी को, चाहे वो बहुत वीकर सेक्शन हो, रूरल एरियाज़ में पुअर सेक्शन हो, बिलो पॉवर्टी लेवल, मतलब समझिए आप कितने भी लोअर लेवल के आपके रूरल एरियाज़ को हैं, या जो अपना नया स्कीम, अपना कोई पोल्ट्री फार्मिंग या कुछ और भी चीज़ें करने के लिए, अपना वर्क करने के लिए वो स्टार्टअप करना चाहते हो, उसके लिए पैसे मांग रहे हो रूरल सेक्टर में, उनके लिए भी, मतलब जो भी है उन सबको फंडिंग प्रोवाइड करके उनको वैसा ही पूरे जो, जो एक लेवल होना चाहिए कि भाई अर्बन और रूरल में कोई डिफरेंस ना रह जाए, प्रॉपर डेवलपमेंट हो सके, उस सब चीज़ पे ये काम कर रही थी। RRB का काम होता है कि उन सबको इक्वल लेके आ जाए, राइट। और इसके लिए वो बैंकिंग सर्विसेज को बहुत ईजी एक्सेसिबल कराती है। जैसे मैंने कहा डोर स्टेप जाके, मतलब घर घर जाके बैंकिंग सर्विसेज को डेवलप कराया गया, बैंकिंग हैबिट्स को डेवलप कराया गया, बैंक्स के बारे में बताया गया, एसएसजी वगैरह जो नाबार्ड की स्कीम्स है, मतलब जो एनजीओज वगैरह के थ्रू मिलके सेल्फ हेल्प ग्रुप का कॉन्सेप्ट लाना, उसको वहाँ तक पहुँचाना, उन लोगों को वहाँ तक बनाना, ये सब काम जो है RRB कराती है। तो मतलब बैंकिंग सर्विसेज को ईजी, अ, कराती है, ईजी गोइंग कराती है। अब हम बात करते हैं इनके Issues की, RRB में क्या Issues बेसिकली आए, राइट। तो जब हम Issues की बात करते हैं कि RRB में क्या प्रॉब्लम फेस करी, क्या वीकनेस रही, तो उसके लिए ना बहुत सारी कमिटीज़ ने इसकी प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई किया था। लाइक मैं बोलूँ दंतवाला कमिटी है, केलकर कमिटी थी, खुसरो कमिटी थी, अलग-अलग टाइम पीरियड में ना अलग-अलग कमिटी थी, दंतवाला, केलकर, खुसरो, ये सारी जो कमिटीज़ थी ना, ये, अ, इन्होंने बहुत सारी वीकनेस इसकी आइडेंटिफाई करी। तो यहाँ पे कुछ, कुछ एक, एक आध वीकनेस हम यहाँ पे लेके चल रहे हैं, जैसे कि गवर्नमेंट गवर्नेंस स्ट्रक्चर। एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम जो ये देखी गई वो क्या था कि RRB ज़्यादा डेवलप ना कर पाना, या उसको जो प्रॉब्लम फेस कर पा कर रही थी, या जो उसकी वीकर करी थी वो थी उसका गवर्नेंस स्ट्रक्चर। मतलब मल्टी एजेंसीज का कंट्रोल था, एक से ज़्यादा एजेंसीज को कंट्रोल कर रही थी। लाइक नाबार्ड है, आरबीआई है, स्पॉन्सर्स बैंक के भी चीज़ें होंगी, स्टेट गवर्नमेंट का भी रहेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट का रहेगा, क्योंकि सभी की ओनरशिप है तो सभी के रूल्स एंड रेगुलेशन एप्लीकेबल हो जाते हैं। तो हर एक की चीज़ों को माना, इतनी सारी एजेंसी का कंट्रोल और प्रॉपर तरीके से सिस्टमेटिकली वो चीज़ें नहीं हो पा रही थी। तो इनका जो गवर्नेंस स्ट्रक्चर था ना, कि मतलब इस तरह से होना, कितने लोगों का कंट्रोल इन पे होना, वो इसके लिए कहीं ना कहीं वीकर पार्ट साबित हुआ rrbs के लिए। रेस्ट्रिक्टेड एरिया ऑफ ऑपरेशन, तो rrbs का क्या था कि वो कुछ ही एरियाज़ में अपना वर्किंग कर सकती थी, है ना। मतलब उनको वीकर सेक्शन, जो वीकर सेक्शन ऑफ सोसाइटी है रूरल एरियाज़ की, उनको फंडिंग प्रोवाइड करना था। मेन उनका जो वर्क था वो यही था कि आप उन सेक्शंस को, उन सोसाइटीज़ को आप लोन दीजिए, राइट। अब ऐसे में क्या हो जाता था कि आप आ, हर जगह तो उतना उनके पास फंडिंग नहीं है कि वो उतना पैसा दे। अब आपको कुछ स्पेसिफिक जोन को टारगेट करना, उन्हीं को लोन बांटना है और आपको लोन देना नहीं है, तो आपके पास बिजनेस कहाँ से क्रिएट होगा। तो उसकी वजह से क्या हो जाता था कि अब अगर RRB कुछ ऐसी जगह ब्रांचेस स्टैब्लिश हो गई जहाँ पे इस तरह का है ही नहीं है, सेटअप ही नहीं है, वहाँ के लोग जो हैं बाहर ही अर्निंग करने जा रहे हैं, तो वहाँ पे कोई इसका स्कोप ही नहीं रह गया कि लोग आएँ बैंक तक और लोन लें, तो मतलब बिज़नेस करने का ऑप्शन उनके पास नहीं हो रहा था। और इसकी वजह से क्या हो जा रहा था कि इनको जो है लॉस बेयर करना पड़ रहा था। मतलब एरिया ऑफ ऑपरेशन, आपको कहाँ काम करना है वो स्पेसिफिक हो गया कि सिर्फ आपको इतना ही काम करना है, यही काम करना है, इनके लिए ही काम करना है। तो आप उस जब एरिया ऑफ ऑपरेशन बड़ा नहीं होगा तो फिर आपकी कहीं ना कहीं वर्किंग लिमिट हो जाएगी, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ लिमिटेड हो जाती हैं। इसके अलावा लो इंटरनेट बैंकिंग, तो अगर अभी देखा जाए तो नाइनटीन RRBs हैं जिनको बैंकिंग फैसिलिटीज़ प्रोवाइड, मतलब इंटरनेट बैंकिंग फैसिलिटीज़ प्रोवाइडेड है, और थर्टी सेवन ऐसी हैं जिनको मोबाइल बैंकिंग लाइसेंस मिला हुआ है। और नए रूल के हिसाब से जो एग्जिस्टिंग रेगुलेशन है वो ये कहती है कि RRBs को इंटरनेट बैंकिंग जो है वो कैसे मिलेगा, जब उनका कार कार रेशियो जो कार रेशियो जो है सी आर ए आर मतलब capital risk weighted assets ratio, या इसे कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो भी कहते हैं, कार भी कहते हैं, वो मोर देन टेन परसेंट होगा, उन्हीं को अलाउ होगा। तो कहीं ना कहीं अब सब चीज़ें ऑनलाइन हो रही हों, डिजिटलाइज हो रही हों, ऐसे सिनेरियो में अगर RRBs को इस तरह की लिमिटेशन रहेगी तो बट ऑब्वियस सी बात है उनकी वर्किंग कहीं ना कहीं अफेक्ट करेगी। एग्जिस्टेंस ऑफ ओवरड्यूज़, बहुत ज़्यादा लॉस RRBs को बियर करने पड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा ऐसे लोन हैं जो ओवरड्यू हो चुके हैं, मतलब उनका रीपेमेंट नहीं हो रहा। अब उसके पीछे रीजंस बहुत सारे हैं कि लोन करने की जो पॉलिसी है वो गलत थी, क्योंकि हमने बताया कि कई जब पहले ये भी था कि सिक्योरिटीज़ लिए बिना भी लोन सैंक्शन हो रहे हैं, या रूरल एरियाज़ के लोगों को ही बिठा के वो बैंक सेटअप की जा रही है रूरल एरियाज़ के लिए ही, तो समटाइम्स वो लोन को भी सही से सैंक्शन नहीं की गई, सही से पूरा प्रोसीजर फॉलो नहीं किया गया, जिनको लोन दिया गया वो जिस पर्पज़ के लिए दिया गया वो पर्पज़ में उसको यूटिलाइज़ नहीं कर रहे हैं, उन उन लोन को प्रॉपर फॉलोअप नहीं हो रहा है, कितनी ई एम आईज़ आई कितनी नहीं आई, क्या प्रॉब्लम है, ऐसे बहुत सारे रीजंस थे जिसकी वजह से ओवरड्यूज़ बढ़ते जा रहे थे। तो जब ओवरड्यूज़ बढ़ेंगे तो लॉस होगा, जब लॉस होगा तो बट ऑब्वियस सी बात है RRBs प्रॉपर तरीके से वर्किंग नहीं कर पाएगी। इसके अलावा भी ये चीज़ें थी कि जो इन कमिटीज़ ने बोला था कि इनकी ब्रांच एक्सपेंशन जो हो रही है उसमें जो है ना कोऑर्डिनेशन नहीं है, काफ़ी ज़्यादा ब्रांचेज अलग अलग जगह आप कर रहे हैं और प्रॉपर तरीके से सब में कोऑर्डिनेशन नहीं रहेगा तो बट ऑब्वियस सी बात है कि वो प्रॉब्लम में आएंगी आएंगी। और मतलब कंटिन्यू लॉस का होना, ओवरड्यूज़ का होना, है ना, इनका गवर्नमेंट स्ट्रक्चर का सही नहीं होना, सही से मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस नहीं कराना, मतलब स्टाफ है तो इतने लोग लेकिन प्रॉपर स्टाफ की ट्रेनिंग देना, उतनी नॉलेज प्रोवाइड करना, वो सारी चीज़ें सही तरीके से नहीं हो रही हैं, जिसका रीज़न क्या होता था कि RRB की RRBs का वो वीकर पार्ट बन जाता था और RRBs डिफ़ॉल्ट करने लग रही थी। तो ऐसे बहुत सारे इनके लॉस Issues थे जिसकी वजह से RRBs को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही थी। तो अगर हम अभी इंडिया में बात करते हैं और बेसिकली यूपी की बात करते हैं तो अभी हमारे पास रीजनल रूरल बैंक कितने हैं, तो देखा जाए ग्रामीण बैंक ऑफ आर्यवर्त, कुछ एग्जांपल्स है जो आपके ध्यान में रहें कि ये भी यही रीजनल रूरल बैंक हैं। तो जैसे ग्रामीण बैंक ऑफ आर्यवर्त आप कहीं भी देखेंगे इस तरह के बैंक को, ये बैंक ऑफ इंडिया के थ्रू स्पॉन्सर्ड है और ये लखनऊ में है, है ना। इसके अलावा इलाहाबाद यूपी ग्रामीण बैंक ये बांदा में है, इलाहाबाद बैंक के थ्रू स्पॉन्सर्ड थी। बड़ौदा उत्तर प्रदेश ग्रामीण बैंक ये बैंक ऑफ बड़ौदा के थ्रू है, रायबरेली में है। काशी गोमती संयुक्त ग्रामीण बैंक ये बनारस में है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के थ्रू ये स्पॉन्सर्ड है। सरवा यूपी ग्रामीण बैंक पंजाब नेशनल बैंक के थ्रू मेरठ में ये आपका इनका जो रीज़न है वो मेरठ है। प्रथमा यूपी ग्रामीण बैंक ये सिंडिकेट बैंक के थ्रू मुरादाबाद में, ये प्रथमा यूपी ग्रामीण बैंक पहली रीजनल रूरल बैंक थी। सबसे पहले जब RRB की स्टैब्लिशमेंट की गई थी ना, तो पांच RRBs को एक साथ स्टैब्लिश किया गया था, राइट। सो ये उसमें से आपकी आती है पूर्वांचल बैंक स्टेट, ये बैंक ऑफ इंडिया गोरखपुर में है। तो ये सारे यूपीज़ के कुछ RRBs के नाम हैं, ऐसे बहुत सारे RRBs हैं, ठीक है। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best, thank you so much.